हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study Nonstop चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे General Science के, और जितने भी क्वेश्चंस मैंने लिए हैं सभी क्वेश्चंस रेलवे के प्रीवियस एग्जाम से पूछे जा चुके हैं किसी न किसी एग्जाम में। तो सभी क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और दोस्तों, इसी तरह से मैं डेली साइंस के वीडियोस लाता हूँ, 25 क्वेश्चंस की सीरीज़। तो अगर आप इस सीरीज़ के पिछले वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पिछले सभी वीडियोस देख सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? दिया गया है ध्वनि का वेग होता है मौसम पर निर्भर नहीं है, या सर्दियों की तुलना में गर्मी में कम होता है, या सर्दी और गर्मी में एक समान होता है, या सर्दियों की तुलना में गर्मियों में अधिक होता है। तो ध्वनि के वेग की बात करते हैं तो वेग जो है ध्वनि का जीरो डिग्री सेल्सियस पर होता है 331 मीटर पर सेकेंड होता है। अगर हम बात करते हैं 22 डिग्री सेल्सियस पर, तो 22 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि का वेग होता है 344 मीटर पर सेकेंड। अगर हम बात करते हैं 25 डिग्री सेल्सियस पर, तो ये होता है 346 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो आपने यहाँ पे देखा कि तापमान जब कम होता है तो ध्वनि का वेग भी कम होता है, तापमान ज़्यादा होता है तो ध्वनि का वेग भी ज़्यादा होता है। ठीक है, तो यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सर्दियों की तुलना में क्या होगा, गर्मियों में अधिक होगा। तापमान जब ज़्यादा होगा तो ध्वनि का वेग भी अधिक होगा। और क्वेश्चन आता है कि ध्वनि का वेग ठोस में या द्रव में या गैस में किसमें सबसे अधिक होता है? तो सबसे अधिक ध्वनि का वेग होता है किसमें, ठोस में होता है, और उसके बाद जो है द्रव में होता है, और उसके बाद गैस में होता है, सबसे कम गैस में होता है। और ध्वनि जो है निर्वात में नहीं चल सकती। ठीक है, निर्वात में ध्वनि नहीं चल सकती। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पौधों का सार्वभौमिक प्राकृतिक ऑक्सिन है। तो ऑक्सिन ये पौधों में पाया जाने वाला एक हार्मोन है। पांच तरह के हार्मोन पाए जाते हैं पौधों में, एक होता है जिब्रेलिन, दूसरा ऑक्सिन, तीसरा साइटोकाइनिन, चौथा इथाइलिन और पांचवा होता है एब्सिसिक एसिड। ठीक है, तो यहाँ पे सार्वभौमिक प्राकृतिक ऑक्सिन का मतलब कि ज़्यादातर यही ऑक्सिन का प्रकार पौधों में पाया जाता है। ठीक है, तो कौन सा होता है जो ज़्यादातर ऑक्सिन का प्रकार होता है पौधों में? तो ये होता है आई ए ए। आई ए ए जिसका फुल फॉर्म होता है इंडोल एसिटिक एसिड। तो ज़्यादातर यही ऑक्सिन पाया जाता है पौधों में। ठीक है, इंडोल एसिटिक एसिड। और यहाँ पे दिए गए आई बी ए, तो ये भी ऑक्सिन का प्रकार है, लेकिन ये उतना ज़्यादा नहीं पाया जाता। इसका फुल फॉर्म होता है इंडोल ब्यूरेटिक एसिड। यहाँ पे एन ए ए दिया गया है, तो ये कृत्रिम ऑक्सिन होता है, कृत्रिम ऑक्सिन होता है ये। ठीक है, ऑक्सिन हार्मोन के अगर कार्यों की बात करते हैं तो ये जो है कोशिका विभाजन और कोशिका वृद्धि में सहायक होता है, यानी कि ये पौधों की ग्रोथ के लिए सहायता करता है। ये पौधों की ओवरऑल ग्रोथ यानी कि लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, ये सभी तरह की ग्रोथ के लिए ये सहायता करता है। अगर हम बात करते हैं जिब्रेलिन हार्मोन की, तो ये पौधों की लंबाई मेनली जो है इसके कई कार्य होते हैं, लेकिन मेनली जो है लंबाई में वृद्धि करता है, तनों की लंबाई में, ठीक है। और इसके अलावा बीजों के अंकुरण को भी प्रेरित करता है। साइटोकाइनिन की बात करते हैं तो ये भी कोशिका विभाजन इसका मुख्य कार्य होता है, कोशिका विभाजन में सहायता करता है, ठीक है। और इथाइलिन की बात करते हैं तो इथाइलिन का मुख्य कार्य होता है ये फलों को फलों को पकने में सहायता करता है, ठीक है, फलों को पकने में ये सहायता करता है। और एब्सिसिक एसिड की बात करते हैं तो एब्सिसिक एसिड ये बीजों को सुप्तावस्था में लाता है। सुप्तावस्था में लाने का मतलब कि बीज जो होते हैं वो अंकुरित ना होने पाए, क्योंकि जैसे बीज अंकुरित हो जाएंगे तो वो ख़राब हो जाएंगे। अंकुरित जब उसको होना चाहिए, यानी कि मिट्टी में जब हम उसको अंकुरित होने के लिए छोड़ते हैं तभी अंकुरित होना चाहिए, ऐसे अंकुरित हो जाएगा तो ख़राब हो जाएगा। तो ये एब्सिसिक एसिड सुप्तावस्था में कर देता है बीजों को, ताकि वो अंकुरित ना होने पाए, ठीक है। तो ये जो है इन हार्मोन्स के कार्य होते हैं। यहाँ पे और भी कार्य दिए गए हैं, मैंने आपको मुख्य कार्य बताए हैं, तो आप देख लीजिएगा एक बार कौन-कौन से हार्मोन के कौन-कौन से कार्य होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें निम्न प्रतिरोधकता होगी? तो प्रतिरोधकता यानी कि रजिस्टिविटी। तो प्रतिरोधकता क्या होती है? तो किसी पदार्थ का वह गुण होती है जो उसके अंदर से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध करती है, यानी कि इसके अंदर से विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित नहीं हो सकती, ठीक है। तो जो कुचालक होते हैं, बैड कंडक्टर्स होते हैं, तो उनकी रजिस्टिविटी क्या होती है? ज़्यादा होती है। और जो बिजली के अच्छे चालक होते हैं, सुचालक होते हैं, उनकी प्रतिरोधकता क्या होती है? कम होती है, यानी कि उनके अंदर से विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे हीरा हो गया, हीरा क्या है? कुचालक होगा, तो यानी कि इसकी प्रतिरोधकता क्या होगी? ज़्यादा होगी। इबोनाइट की बात करते हैं तो ये भी कुचालक होता है। ये होता क्या है? तो ये होता है हार्ड रबर, ये हार्ड रबर होता है और ये भी कुचालक हो जाएगा। ग्लास की बात करते हैं तो ग्लास भी कुचालक हो जाएगा। नाइक्रोम जो है ये होता है सुचालक, क्योंकि इसके अंदर से विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है, ठीक है। तो ये सुचालक हो जाएगा। हालांकि इसकी भी प्रतिरोधकता ज़्यादा होती है अगर हम कंपेयर करते हैं कॉपर या एल्यूमिनियम से, कॉपर या एल्यूमिनियम या सिल्वर वगैरह से कंपेयर करेंगे तो इसकी प्रतिरोधकता इनसे बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन कुचालक से ये क्योंकि सुचालक है तो कुचालक से तो कम ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और नाइक्रोम जो है ये प्रयोग कहाँ होता है? तो नाइक्रोम आपको पता होगा कि ये जो हीटिंग वाले उपकरण होते हैं उनमें प्रयोग होता है, जैसे कि हीटर वगैरह में, प्रेस वगैरह में, तो ये हीटिंग उपकरण में प्रयोग किया जाता है। और ये किससे बना होता है? तो ये बना होता है निकल से, ठीक है, निकल और इसके अलावा क्रोमियम से बना होता है, ठीक है, निकल और क्रोमियम से ये बना होता है। और यहाँ पे दिया गया है इबोनाइट, जो कि एक हार्ड रबर होता है। तो क्वेश्चन आता है कि सॉफ्ट रबर को हार्ड रबर कैसे बनाते हैं, क्या उसमें मिलाते हैं? तो अगर हम सॉफ्ट रबर में मिलाते हैं सल्फर, ठीक है, सॉफ्ट रबर में अगर हम सल्फर मिलाते हैं तो ये बन जाता है क्या? हार्ड रबर बन जाता है, ठीक है। और इस क्रिया को क्या कहते हैं? तो इस क्रिया को कहते हैं वल्कनीकरण, वल्कनीकरण या वल्कनाइजेशन कहते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, नाइक्रोम जो है। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन के एक अणु का द्रव्यमान है, तो ऑक्सीजन का एक अणु क्या होगा? O2 हो जाएगा। अगर एक एटम की बात करते हैं तो ऑक्सीजन का एक एटम होता है O, और ऑक्सीजन के दो एटम मिलकर के एक अणु बनाते हैं, एक मॉलिक्यूल बनाते हैं ऑक्सीजन गैस का। ठीक है, और एक एटम का एटॉमिक मास कितना होता है? सोलह यू होता है। तो यहाँ पे दो एटम है ऑक्सीजन के, तो बत्तीस यू हो जाएगा, इसका मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा। ठीक है, और मोलर मास क्या हो जाएगा? तो मोलर मास हो जाएगा बत्तीस ग्राम। तो यानी कि एक मोल जो है बत्तीस ग्राम के बराबर है। ठीक है, और किसी पदार्थ के एक मोल में कितने अणु या परमाणु होते हैं? तो किसी पदार्थ के एक मोल में एवोगैड्रो संख्या के बराबर अणु या परमाणु होते हैं। एवोगैड्रो संख्या यानी कि six point zero double two into ten to power twenty three, ये क्या है? एवोगैड्रो नंबर। ठीक है, तो किसी पदार्थ के एक मोल में कम से कम इतने एटम हो सकते हैं या इतने मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं। ठीक है, तो ये जो है किसके बराबर है? बत्तीस ग्राम के बराबर है। ठीक है, और हमें बताना है एक अणु का, यहाँ पे six point zero double two into ten to power twenty three अणु किसके बराबर है? बत्तीस ग्राम के। तो एक अणु किसके बराबर हो जाएगा? एक मॉलिक्यूल बराबर हो जाएगा बत्तीस और बटे में हो जाएगा six point zero double two into ten to the power twenty three. अगर यहाँ से पॉइंट हटाते हैं तो ऊपर तीन जीरो बढ़ जाएगा और सिक्स जीरो डबल टू से इसको अगर हम कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे पहली बार पाँच बार जाना चाहिए। ठीक है, ऑप्शन से आप देखेंगे इस तरह से कैलकुलेट करेंगे तो इसमें टाइम लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार बार तो नहीं जाएगा, ना तीन बार जाएगा, ना दो बार। ठीक है, यहाँ पे पाँच बार कम से कम जाएगा। तो यहाँ पे यही आंसर होना चाहिए ऑप्शन सी फाइव पॉइंट थ्री और into ten to power minus twenty three. Minus क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ten to the power twenty three बटे में है ये हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। ठीक है, तो यही इसका राइट आंसर होगा five point three into ten to power minus twenty three gram, ये आ जाएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, जंतुओं का कौन सा समूह विशेष रूप से मुक्त रूप से रहने वाले समुद्री जीवों का समूह है? तो यहाँ पे बताना है कौन सा समूह है जिसमें केवल समुद्री जीव आते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इकाइनोडर्मेटा। तो इकाइनोडर्मेटा जो फाइलम है इसमें केवल समुद्री जीव आते हैं, जैसे कि स्टारफिश, जैसे कि सी कुकम्बर जिसको समुद्री खीरा भी कहते हैं, सी अर्चिन, और यह है ब्रिटल स्टारफिश, तो ये भी स्टारफिश का प्रकार है। तो ये सभी क्या है? इकाइनोडर्मेटा संघ के प्राणी हैं। ठीक है, और बात करते हैं निमेटोडा की, तो इसमें जो है एस्कैरिस, इसमें एस्कैरिस और इसके अलावा वाउचेरिया, ये छोटे कृमि आते हैं इसमें। और आर्थ्रोपोडा, तो ये जंतुओं का सबसे बड़ा समूह होता है। सबसे बड़ा समूह कौन सा होता है? तो आर्थ्रोपोडा जंतुओं का सबसे बड़ा समूह है। तो इसमें जो है सभी तरह के जीव आते हैं, ज़मीन में रहने वाले, पानी में रहने वाले और उड़ने वाले, जैसे कि तितली हो गया और काकरोच हो गया, बिच्छू हो गई, तो ये सभी क्या हैं, आर्थ्रोपोडा संघ के जीव होते हैं। मोलस्का की बात करते हैं तो इसमें ज़मीन और पानी दोनों में रहने वाले जीव इसमें भी होते हैं और इसमें जो जीव होते हैं इनके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का कवर होता है, ठीक है, जैसे कि घोंघा होता है, घोंघा, सीप और ऑक्टोपस, तो ये सब किसमें आते हैं, ये सब आते हैं मोलस्का में, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया, इकाइनोडर्मेटा, इसमें जो है समुद्री जीवों का ये समूह होता है। अगला क्वेश्चन है, बल की परिभाषा को किसके द्वारा व्याख्यायित किया जा सकता है? तो बल यानी कि फोर्स, तो इसकी परिभाषा को व्याख्यायित किया जा सकता है गति के पहले नियम से, न्यूटन के पहले नियम से इसको व्याख्यायित किया जा सकता है। न्यूटन का पहला नियम क्या होता है? तो पहला नियम होता है जड़त्व का नियम। जड़त्व का नियम क्या कहता है? कोई वस्तु अगर स्थिर है तो स्थिर रहना चाहती है, अगर गतिमान है तो गतिमान रहना चाहती है, जब तक कि उस पर कोई बल न लगाया जाए, ठीक है। तो यहीं से जो है बल की डेफिनेशन आती है। बल की भी यही डेफिनेशन होती है। बल वो बाह्य कारक होता है जो किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन करता है या करने का प्रयास करता है, उसको क्या कहते हैं, बल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बल की एसआई यूनिट क्या होती है? तो बल की एसआई यूनिट होती है न्यूटन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक बहुकोशिकीय जीव है, तो इनमें से बहुकोशिकीय यानी कि मल्टी सेलुलर जीव कौन सा है? तो साइनोबैक्टीरिया दिया गया है, साइनोबैक्टीरिया जिसको कहते हैं नील हरित शैवाल यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी, तो ये जो है एक कोशिकीय होता है, ठीक है, ये एक कोशिकीय होता है। पैरामीशियम, तो ये प्रोटोजोआ होता है, तो ये भी जो है क्या होता है, एक कोशिकीय होता है प्रोटोजोआ। और अगेरिकस, तो ये जो है फंगस होता है यानी कि कवक होता है, ठीक है, ये है एगेरिकस, यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं। तो ये जो है कवक होता है और ये मल्टी सेलुलर होता है यानी कि बहुकोशिकीय होता है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। माइकोप्लाज्मा की बात करते हैं तो ये बहुत ही सूक्ष्म जीव होते हैं, बैक्टीरिया की ही प्रजाति के होते हैं, लेकिन बैक्टीरिया जो होता है उसकी जो कोशिका होती है उसमें सेलवाल पाई जाती है, माइकोप्लाज्मा में सेलवाल नहीं पाई जाती, ठीक है, इसमें सेलवाल नहीं पाई जाती, तो ये भी जो है एक कोशिकीय होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पार्थेनोकॉर्पी को किसके रूप में परिभाषित किया गया है? तो पार्थेनोकॉर्पी ये क्या होता है? तो ये होता है बिना निषेचन के, बिना बीज वाले फलों के विकास को क्या कहते हैं, पार्थेनोकॉर्पी कहते हैं, ठीक है। तो इसमें जो फल विकसित किए जाते हैं उसमें बीज नहीं होते हैं, जैसे कि केला है और अनानास है, तो इसमें प्राकृतिक रूप से बिना निषेचन के फल विकसित होता है, ठीक है। लेकिन प्राकृतिक तरीके से नहीं, जब हम कृत्रिम तरीके से करते हैं यही कार्य, यानी कि बिना निषेचन या बिना परागण के जो है अगर हम फल विकसित करते हैं जिसमें बीज नहीं होंगे तो उसको क्या कहते हैं, पार्थेनोकॉर्पी, ठीक है। जैसे कि अंगूर में आपने देखा होगा अंगूर या कई तरह के सेब और टमाटर वगैरह आते हैं जिसमें बीज नहीं होते, तो वो सब किस विधि से विकसित किए जाते हैं? पार्थेनोकॉर्पी विधि से विकसित किए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिना निषेचन के फलों के विकास को क्या कहते हैं? पार्थेनोकॉर्पी कहते हैं। और इसमें कई तरह के हार्मोन प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन मेनली कौन सा हार्मोन प्रयोग किया जाता है? तो ऑक्सिन हार्मोन इसमें प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जब 21 न्यूटन के बल को 3 किलोग्राम वाली वस्तु पर लगाया जाता है तो उत्पन्न त्वरण क्या होगा? तो यहाँ पे दिए गए हैं, बल दिए गए हैं F equal to इक्कीस न्यूटन और वजन दिया गया है m तीन किलोग्राम। ठीक है, द्रव्यमान तीन किलोग्राम दिया गया है। और आपको पता है कि F equal to क्या होता है? फोर्स इक्वल टू होता है m इंटू ए, यानी कि बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण। ठीक है, तो अब यहाँ पे त्वरण निकालना है, ए का मान हमें निकालना है, तो ये क्या हो जाएगा? F upon M हो जाएगा। और F कितना दिया गया है? इक्कीस। ठीक है, और m कितना दिया गया है? तो तीन दिए गए हैं, तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा? तीन सत्ते इक्कीस, यानी कि सात मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, सात मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये सेकेंड स्क्वायर जो बटे में है इसको अगर ऊपर ले जाएंगे तो सेकंड की पावर माइनस टू हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से अगर देगा तो जो है आपको ये वाला ऑप्शन सही करना होगा। अगला क्वेश्चन है, अगर किसी चालक का प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो इसका ऊष्मीय प्रभाव क्या हो जाएगा? तो इसके लिए जूल ने नियम दिया था जिसको law of Joule's heating effect कहते हैं। इसमें इन्होंने बताया था कि H इक्वल टू होता है I square R into T. ठीक है, आई यहाँ पे क्या है? करंट है, आर क्या है? रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध, और टी क्या है? टाइम। तो H यानी कि हीट जो है किसके बराबर होता है? I square R into T के बराबर होता है। तो यहाँ पे दिया गया है प्रतिरोध को अगर आधा कर दिया जाए यानी रेजिस्टेंस को अगर आधा कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं H जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? आर के। तो यानी कि अगर रेजिस्टेंस को आधा करेंगे तो ये हीट भी क्या हो जाएगी? आधी हो जाएगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, आधा हो जाएगा। ठीक है, और अगर इसी की जगह पे दिया गया होता कि धारा का मान अगर आधा कर देते हैं तो क्या प्रभाव पड़ेगा हीट पर? तो H जो है विद्युत धारा के प्रोपोर्शनल होती है, विद्युत धारा के स्क्वायर के, ठीक है, आई स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। यानी कि अगर आधा करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे इसका स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा एक बटा चार। तो अगर विद्युत धारा को हम आधा करेंगे तो एक चौथाई जो है आई का मान हो जाएगा। या अगर हम विद्युत धारा को दुगना करते हैं तो यहाँ पे आई का मान अगर हम दो गुना कर देते हैं, टू का स्क्वायर यानी कि हीट क्या हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, फास्फोरस के एक अणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो फास्फोरस का परमाणु क्रमांक क्या होता है, इसका एटॉमिक नंबर होता है पंद्रह, यानी कि अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो आठ दस पाँच पंद्रह।
तो जो आखिरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं? संयोजी इलेक्ट्रॉन या वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो यहाँ पे पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, और इसकी संयोजकता यानी कि वैलेंसी क्या होगी? तो संयोजकता क्या होती है? अगर इसकी आखिरी कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन है तो इसको अपना अष्टक पूरा करने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो तीन इलेक्ट्रॉन की अगर आवश्यकता होगी तो यहाँ पे संयोजकता इसकी क्या होगी? वैलेंसी या संयोजकता इसकी जो है तीन होगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न धातुओं में से कौन सी धातु आयरन क्लोराइड से लोहे का विस्थापन करती है? तो आयरन क्लोराइड इसका फॉर्मूला होता है F E C L three और इसकी जब क्रिया कराई जाती है जिंक से तो बनता है आयरन और साथ में जिंक क्लोराइड बनता है। ठीक है, यहाँ पे बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू लगेगा, यहाँ पे थ्री लगेगा और यहाँ पे टू और यहाँ पर भी थ्री। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जिंक जो है आयरन को विस्थापित कर देता है। ठीक है, यहाँ पे F E C L three था तो जिंक क्या करता है, जिंक आयरन को हटा देता है। जिंक आयरन को हटा करके क्लोराइड के साथ हो जाता है, तो यहाँ पे बन जाता है जिंक क्लोराइड और आयरन यहाँ पे आप देखेंगे आयरन यहाँ पे हट गया। तो जिंक इसको विस्थापित करता है किसको, आयरन को यानी कि लोहे को विस्थापित करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी जस्ता या जिंक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये किस प्रकार की अभिक्रिया होगी, तो ये विस्थापन अपक्रिया होगी, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है वो कम रिएक्टिव को विस्थापित कर देता है। ठीक है, तो इसमें जिंक जो है आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव है और ये इसको विस्थापित कर देता है और क्लोराइड के साथ खुद हो जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है सी सिक्स एच ट्वेल्व किस हाइड्रोकार्बन का सूत्र है? तो जो हाइड्रोकार्बन होते हैं, कोई भी हाइड्रोकार्बन हो, अगर उसमें कार्बन का एक एटम होता है तो शुरू में मेथ लगा होता है। अगर दो एटम होते हैं तो शुरू में क्या लगा होता है, एथ लगा होता है। तीन एटम होते हैं तो क्या लगा होता है, प्रोप। चार पर क्या लगा होता है, ब्यूट। पाँच पे, पाँच पे लगा होता है पेंट। और छः एटम होते हैं यदि कार्बन के तो हेक्स लगा होता है। तो ये तो कंफर्म है, यहाँ पे छः एटम है तो शुरू में हेक्स लगा होगा, लेकिन हेक्साइन होगा या हेक्सीन होगा या हेक्सेन। तो जो हाइड्रोकार्बन होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, एक होते हैं एल्केन और एक होते हैं एल्कीन और एक होते हैं एल्काइन। तो जो एल्केन होते हैं उनके लास्ट में एन लगा होता है, एल्कीन में लास्ट में क्या लगा होता है, ईन लगा होता है और एल्काइन में आइन लगा होता है। और एल्केन का फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, यानी कि कार्बन के अगर एन एटम है तो हाइड्रोजन के कितने होंगे, two N plus two. Alkene में कार्बन का अगर एन एटम है तो हाइड्रोजन के टू एन होते हैं। अगर एल्काइन की बात करें तो C N H two N minus two, carbon के एन एटम है तो हाइड्रोजन के टू एन माइनस टू होते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है सी सिक्स एच फोर्टीन, तो यहाँ पे कार्बन के अगर छः एटम है तो हाइड्रोजन के यहाँ पे कितने हैं, छः गुणे दो प्लस दो, ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये एल्केन होगा, क्योंकि यहाँ पे C N H two N plus two के फॉर्मेट में ये है तो यानी कि ये क्या हो जाएगा? एल्केन है। तो एल्केन है तो लास्ट में क्या लगा होगा? एन लगा होगा। और शुरू में क्या लगा था? हेक्स। तो क्या हो जाएगा? हेक्सेन। ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से किसी का भी आप फॉर्मूला निकाल सकते हैं। मान लीजिए हेक्साइन का निकालना है तो ये तो कंफर्म है कि सी सिक्स होगा, ठीक है, और हेक्साइन यानी कि ये क्या होगा? एल्काइन होगा। तो हाइड्रोजन के कितने एटम होंगे यहाँ पे? तो हाइड्रोजन के टू एन यानी कि बारह और माइनस टू तो दस। तो सी सिक्स एच टेन क्या हो जाएगा? ये क्या हो जाएगा? हेक्साइन हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सल्फर का परमाणु द्रव्यमान बत्तीस यू है तो सल्फर की 16 ग्राम में मोल की संख्या क्या होगी? तो यहाँ पे जो है सल्फर का दिया गया है एटॉमिक मास बत्तीस यू, तो इसका मोलर मास क्या हो जाएगा? मोलर मास जो है इसी की जगह क्या कर देंगे? यू की जगह ग्राम कर देंगे, ठीक है, बत्तीस ग्राम, और इसको कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं मोलर मास को। और यहाँ पे बताना क्या है? मोल की संख्या। तो मोल की संख्या एन इक्वल टू होती है small m upon capital M. Small m क्या होता है? दिया गया द्रव्यमान, कैपिटल एम क्या होता है? मोलर द्रव्यमान, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया द्रव्यमान 16 ग्राम दिए गए हैं, तो यहाँ पे एन इक्वल टू क्या हो जाएगा? 16 और कैपिटल एम क्या हो जाएगा? 32, ठीक है, सोलह एकम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो यहाँ पे एक बटा दो, या इसको हम लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो एन यानी मोलों की संख्या क्या आ जाएगी? Zero point five mole, D option इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पाचन के अंत में जारी ऊर्जा का रूप कौन सा होता है? तो जो कुछ भी हम खाते पीते हैं वो लास्ट में जो है एनर्जी का रूप ले लेती है, और ये एनर्जी किस रूप में होती है? तो ये एटीपी के रूप में, एटीपी के रूप में माइटोकॉन्ड्रिया में स्टोर होती है, ठीक है। और एटीपी जो है ये रासायनिक ऊर्जा का प्रकार होती है, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी रासायनिक ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु, यहाँ पे कौन छूट गया है, कौन सी धातु उच्च तापमान पर भी ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती? तो इसके लिए अगर आपको रिएक्टिविटी सीरीज पता होगी तो आप इस तरह के क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। रिएक्टिविटी सीरीज इसकी सॉल्टिक मैं आपको बता दे रहा हूँ याद करने की। काशी नाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, कौन है आगे आओ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर है के यानी कि पोटेशियम, फिर सोडियम है, फिर कैल्शियम है, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, और ये है लेड यानी कि सीसा, हाइड्रोजन, फिर कॉपर, और ये है अर्जेंटम यानी कि चांदी, और ऑरम यानी कि गोल्ड, ठीक है। तो इसमें जो शुरुआत की तीन धातुएं होती हैं ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होती हैं, और ये जो है ठंडे पानी से भी क्रिया कर लेती हैं, ठीक है, ये ठंडे पानी से भी क्रिया कर लेती हैं। फिर जो है मैग्नीशियम, ये ठंडे पानी से क्रिया नहीं करता है, ये इनसे कम रिएक्टिव होता है, ये गर्म पानी से क्रिया कर लेता है। और फिर जो है एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, ये इनसे भी कम रिएक्टिव होती हैं, तो ये गर्म पानी से भी क्रिया नहीं करती, ये किससे क्रिया करती हैं? भाप से।
और इसके बाद जो है लेड, हाइड्रोजन और कॉपर, तो ये जो है पानी के किसी भी रूप के साथ क्रिया नहीं करती हैं, ये करती हैं ऑक्सीजन के साथ, लेकिन ये क्रिया कर लेती हैं, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ ये क्रिया कर लेती हैं। और यहाँ पे अर्जेंटम और ऑरम यानी कि सिल्वर और गोल्ड, तो ये जो है बहुत ही कम रिएक्टिव होती हैं, तो ये जो है ऑक्सीजन के साथ भी, ये ऑक्सीजन के साथ भी क्रिया नहीं करती। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? सीसा, एल्युमिनियम, जस्ता और चांदी, तो चांदी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शरीर में ऑक्सीजन परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है? तो शरीर में हमारे ऑक्सीजन जो हम सांस लेते हैं तो उसमें से ऑक्सीजन शरीर के विभिन्न भागों में कौन पहुंचाता है? तो हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो है शरीर में ऑक्सीजन का वहन करता है, ठीक है। और ये हीमोग्लोबिन किसमें होता है? तो ये होता है लाल रक्त कोशिकाओं में। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, लाल रक्त कोशिकाएं ये जो है शरीर में ऑक्सीजन परिवहन के लिए जिम्मेदार होती हैं, ठीक है। लाल रक्त कोशिकाएं ये इनका जीवन काल कितना होता है? तो इनका जीवन काल होता है 120 दिन इनका जो है जीवन काल होता है। और ये कहाँ पे बनती हैं? तो ये बनती हैं लाल अस्थि मज्जा यानी कि रेड बोन मैरो में बनती हैं, लाल अस्थि मज्जा में ये बनती हैं। और ये कहाँ पे नष्ट होती हैं? तो ये नष्ट होती हैं प्लीहा में, प्लीहा जिसको स्प्लीन भी कहते हैं, और इसीलिए स्प्लीन या प्लीहा को क्या कहते हैं? आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं, ठीक है। लाल रक्त कोशिकाओं का कब्रिस्तान कहा जाता है किसको? प्लीहा या स्प्लीन को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक कोशिकीय हरित शैवाल है? तो यहाँ पे जो है सभी कारा, यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा, क्लाइड, क्लेमाइडोमोनास, ये सभी क्या हैं? ये सभी शैवाल हैं। और शैवाल जो है एक कोशिकीय भी होते हैं, बहुकोशिकीय भी होते हैं, ठीक है। इसमें बताना है कौन सा एक कोशिकीय है। तो अगर हम बात करते हैं कारा की, यूलोथ्रिक्स की और स्पाइरोगायरा की, ये सभी जो है ये मल्टी सेलुलर होती हैं, ठीक है, यानी कि बहुकोशिकीय होती हैं। क्लेमाइडोमोनास ये जो है एक कोशिकीय होता है, ठीक है, ये कैसा होता है? एक कोशिकीय होता है। और इसके अलावा एक और होता है क्लोरेला, क्लोरेला भी जो है एक कोशिकीय शैवाल होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लेमाइडोमोनास ये एक कोशिकीय होता है, और वॉलवॉक्स तो ये कॉलोनियल होता है, ये, ये भी जो है शैवाल है। और स्पाइरोगायरा की बात करते हैं या यहाँ पे वोल्वा दिया गया है, तो ये जो है क्या है? मल्टी सेलुलर यानी कि बहुकोशिकीय हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, धातु ऑक्साइड बनाने के लिए इनमें से भाप से क्रिया कौन करता है? तो ये भी रिएक्टिविटी सीरीज वाला क्वेश्चन हो जाएगा। रिएक्टिविटी सीरीज के लिए शॉर्ट ट्रिक क्या बताई थी मैंने? काशी, नाथ, का, माली, आलू, जरा, फीके और पकाता है, इतने से ही काम चल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भाप से पूछा गया है, भाप से क्रिया कौन करता है। तो शुरुआत की जो तीन होती हैं ये ठंडे जल से क्रिया कर लेती हैं, और फिर जो है मैग्नीशियम ये गर्म पानी से क्रिया करती है, गर्म जल से, और फिर जो है ये तीन जो है ये भाप से क्रिया करती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? कॉपर, सोडियम, मैग्नीशियम ये तीनों तो होगा नहीं, आयरन। ठीक है, क्योंकि एल्युमिनियम, जिंक और आयरन ये तीनों जो है भाप से क्रिया कर सकती हैं, तो आयरन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, मुक्त रूप से गिर रही वस्तु किस प्रकार की गति का उदाहरण है? तो जब कोई वस्तु मुक्त रूप से गिर रही होती है तो उसमें समान त्वरित गति होती है। ठीक है, समान त्वरित गति होती है। समान त्वरित गति क्या होती है? तो पहले तो त्वरित गति क्या होती है? जब समय के साथ वेग परिवर्तन होता रहता है तो उसको कहते हैं त्वरित गति। और समान त्वरित गति जब वेग परिवर्तन की दर जो है समान होती है, जैसे कि मान लीजिए कोई वस्तु जीरो की स्पीड में थी, फिर पहले सेकंड उसकी स्पीड हो गई पाँच मीटर पर सेकंड, दूसरे सेकंड हो गई, दूसरे सेकंड हो गई दस मीटर पर सेकंड, तीसरे सेकंड हो गई पंद्रह मीटर पर सेकंड और चौथे सेकंड हो गई बीस मीटर पर सेकंड। तो यहाँ पे आप वेग परिवर्तन की दर देख रहे हैं, पाँच से दस, पाँच मीटर पर सेकंड का अंतर है, फिर जो है पाँच मीटर पर सेकंड है। तो यहाँ पे वेग परिवर्तन की दर जो है समान है, पाँच मीटर पर सेकंड एक्सेलरेशन यहाँ पे पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर की दर से समान रूप से लग रहा है, तो यानी कि यहाँ पे समान त्वरित गति है। अभी यहाँ पे जीरो से जो है मान लीजिए पाँच होती, फिर हो जाती यहाँ पे पंद्रह और फिर यहाँ पे बीस होती, ठीक है, और फिर यहाँ पे मान लीजिए पैंतालीस हो जाती, तब यहाँ पे क्या होता, असमान त्वरित गति होती। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, समान त्वरित गति। अगला क्वेश्चन है, धारा प्रवाहित करने के लिए उपयोग किए जाने वाले तरल को क्या कहते हैं? तो ऐसे पदार्थ जिनको जल में घोलने पर ये आयंस में टूट जाते हैं और फिर जो है उनमें से बिजली पास हो सकती है, क्योंकि आयंस में टूट जाएंगे तो फिर उसमें से बिजली पास हो जाएगी, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी उसमें से करंट जो है पास हो जाएगी, तो उनको क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं या विद्युत अपघट्य कहते हैं। क्या कहते हैं? विद्युत अपघट्य या इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। तो जो शुद्ध जल होता है, तो शुद्ध जल से अगर आप करंट पास करेंगे तो शुद्ध जल से विद्युत धारा नहीं पास होती है, लेकिन अगर उसमें हम कोई भी लवण डाल देते हैं, जैसे सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक, या फिर पोटेशियम क्लोराइड या कोई भी अम्ल या क्षार डाल देते हैं, तो फिर उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है। जो हम सॉल्ट या एसिड या बेस डालते हैं तो वो आयंस में टूट जाता है जब पानी में घोलते हैं, तो फिर उसके बाद उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है, तो वो क्या कहलाते हैं? इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं। ठीक है, तो नमक का घोल हो या किसी भी साल्ट का घोल हो तो वो क्या कहलाएगा? इलेक्ट्रोलाइट या विद्युत अपघट्य कहलाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, चूना क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है? तो चूना यहाँ पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है इसकी बात हो रही है, जिसको बुझा हुआ चूना या स्लेक्ड लाइम कहते हैं, ठीक है। ये है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। जब इसकी क्रिया कराई जाती है क्लोरीन से तो बनता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, ठीक है, C A O C L two जिसको कहते हैं कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। और ये क्या होता है? ये होता है ब्लीचिंग पाउडर या इसको विरंजक चूर्ण कहते हैं, ठीक है, विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। और इसके अलावा वाटर बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ब्लीचिंग पाउडर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक वाष्पीकरण की दर को कम करता है? तो वाष्पीकरण की दर को प्रभावित करने के लिए कई कारक होते हैं, जैसे कि तापमान में वृद्धि। तो तापमान अगर ज़्यादा होता है तो वाष्पीकरण की गति क्या होती है? वाष्पीकरण की दर तेज होती है। और नमी यानी कि आर्द्रता, आर्द्रता या नमी, आर्द्रता अगर होती है तो वाष्पीकरण की गति जो है कम हो जाती है। ये वाष्पीकरण की दर को कम करती है नमी या आर्द्रता। सतह क्षेत्र में वृद्धि, तो सतह क्षेत्र में अगर वृद्धि करते हैं तो भी वाष्पीकरण की दर जो है ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। सतह का क्षेत्रफल अगर बढ़ा देते हैं तो वाष्पीकरण की दर क्या हो जाती है? ज़्यादा हो जाती है। इसीलिए जो है कपड़े जो है हम फैला करके सुखाते हैं। अगर उसको मोड़ करके ऐसे रख दें तो सूखने में टाइम लगेगा, फैला करके सुखाते हैं यानी कि सतह को जो है हम बढ़ा देते हैं तो जो है वाष्पीकरण की गति क्या होती है? तेज़ होती है। और यहाँ पे देखा हवा की गति में वृद्धि, तो हवा जो होती है हवा की गति में वृद्धि कर देंगे तो भी वाष्पीकरण की गति क्या हो जाएगी? तेज़ हो जाएगी, ठीक है। हवा क्या करती है? जो जलवाष्प होती है यानी कि नमी जो है, तो जलवाष्प को ये उड़ा ले जाती है अपने साथ, तो इसलिए जो है वाष्पीकरण की गति क्या हो जाएगी? तेज हो जाएगी। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? कौन यहाँ पे पूछा गया था दर को कम करता है, तो दर को कम करता है कौन? नमी यानी कि आर्द्रता। अगला क्वेश्चन है, किसी दोलक द्वारा एक आयाम पूरा करने में लिया गया समय क्या कहलाता है? तो दोलक जो है ये एक दोलक है और ये जो है दोलन गति करता है, इस तरह से इधर से इधर जो है दोलन गति करता है। तो जब ये इधर गया और फिर से इधर आता है वापस यहाँ तक और फिर यहाँ तक फिर से पुरानी स्थिति में आ जाता है, तो इसको कहते हैं एक दोलन, ठीक है। ये एक दोलन या एक कंपन कहेंगे। और ये मैक्सिमम दूरी यहाँ तक, जो मैक्सिमम दूरी जहाँ तक ये जाता है इसको क्या कहते हैं? आयाम कहते हैं, ठीक है। तो आयाम क्या होता है? इस लोलक के द्वारा जितनी दूरी तय की जाती है मैक्सिमम उसको कहते हैं आयाम। और आवर्त क्या होता है? तो एक दोलन करने में यहाँ से यहाँ गया और फिर यहाँ पे वापस आ गया, तो एक दोलन करने में जितना टाइम लगता है उसको आवर्त या आवर्तकाल या टाइम पीरियड कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही पूछा गया था कि एक आयाम पूरा करने में या एक दोलन पूरा करने में जो समय लगता है उसको क्या कहते हैं? आवर्त कहते हैं। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आवृत्ति क्या होती है? आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी। तो एक सेकंड में जितने कंपन होते हैं यानी कि जितने दोलन होते हैं एक सेकंड में उसको क्या कहते हैं? आवृत्ति कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलेगा। और जो दोस्त नए हैं उस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेंगे ताकि अगला वीडियो अपलोड होते हुए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.